वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं स्विन हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज डेट है चौदह जून और मैं लेके तैयार हूं आज का इंपॉर्टेंट Current Affairs। अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि डेली Current Affairs की वीडियो का नोटिफिकेशन रोज़ सुबह पाँच बजे आप तक पहुँच सके। इसी के साथ हमारी ये वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन, हर साल इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है तेरह जून को। अब एल्बिनिज्म होता क्या है? तो एल्बिनिज्म एक मेडिकल कंडीशन होती है। इस कंडीशन में हमारी बॉडी मेलेनिन को या तो बहुत कम मात्रा में प्रोड्यूस करती है या तो बिल्कुल भी प्रोड्यूस नहीं करती है। तो जब मेलेनिन नहीं होगा तो हमारी जो स्किन है, हमारे जो हेयर्स हैं एवं हमारे जो आइज़ हैं, उनको उस, उनका नेचुरल कलर नहीं मिल पाएगा एवं वह कुछ इस प्रकार से दिखाई देंगी जैसा कि फ़ोटो में यह व्यक्ति दिख रहे हैं। ये एल्बिनिज्म से पीड़ित व्यक्ति हैं। अब बात की जाए इस डे को मनाए जाने के उद्देश्य के बारे में, तो एल्बिनिज्म के बारे में लोगों को जागरूक करना एवं एल्बिनिज्म से पीड़ित लोगों के मानव अधिकारों के बारे में जागरूकता फैलाना इस डे का मुख्य उद्देश्य है। बात की जाए इस डे के इतिहास के बारे में, तो चार मई दो हज़ार छह को तंजानिया एल्बिनिज्म सोसाइटी द्वारा इस डे को मनाया गया एवं इसके कुछ सालों बाद यूनाइटेड नेशन की महासभा ने तेरह जून दो हज़ार पंद्रह से इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे मनाए जाने की घोषणा की। इसकी थीम जो है वो इस साल की इसकी थीम है मेड टू साइन। बात की जाए अन्य ऑप्शंस के बारे में, तो एक जून को था वर्ल्ड मिल्क डे, तीन जून को था वर्ल्ड बाइसिकल डे और पाँच जून को था world environment day. World environment day की जो थीम थी वह थी बायोडाइवर्सिटी, इसको याद रखिएगा। चलिए इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। में किस आयोग के पूर्व सदस्य ए वैद्यनाथ का निधन हो गया? तो यह सदस्य थे योजना आयोग के। 1962 से 1972 तक योजना आयोग के परिप्रेक्ष्य योजना प्रभार के ये सदस्य रहे थे। 2004 में इन्होंने सरकारी क्रेडिट संस्था के पुनरुत्थान के लिए सरकार द्वारा गठित टास्क फोर्स की अध्यक्षता की थी। 2008 में मुंबई में जो ताजमहल होटल पर आतंकवादी हमला हुआ था उसमें कुछ लोग बच गए थे, उन लोगों में से यह भी एक थे और उस समय यह आरबीआई के सेंट्रल बोर्ड के मेंबर थे। अब बात की जाए योजना आयोग के बारे में, तो योजना आयोग का प्रमुख कार्य है पंचवर्षीय योजनाएं बनाना। 2014 में इस संस्था को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भंग कर दिया गया था एवं इसके स्थान पर गठन किया गया था नीति आयोग का। नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं वह हैं नरेंद्र मोदी जी, इसके जो उपाध्यक्ष हैं वह हैं राजीव कुमार, इसके जो सीईओ हैं वह हैं अमिताभ कांत। बात की जाए अन्य ऑप्शंस के बारे में, तो केलकर समिति, केलकर समिति का गठन किया गया था ईयर 2002 में। इसका जो कार्य था वह टैक्स स्ट्रक्चर में सुधार के लिए इसका गठन किया गया था। कोठारी आयोग, कोठारी आयोग के गठन किया गया था 1964 में। इसका जो मुख्य कार्य था कि भारत में शैक्षणिक क्षेत्र के सभी पहलुओं की जांच करना एवं उनमें जो कमियां हैं उनको दूर करना एवं उच्च शिक्षा को सुधारों को बढ़ावा देना। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में जारी फिच रेटिंग एजेंसी के अनुसार वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत की विकास दर कितनी रहेगी? तो यह रहेगी 9.5 परसेंट। फिच रेटिंग एजेंसी के अनुसार 2020-21 में जो हमारी जीडीपी रहेगी वह रहेगी माइनस फाइव परसेंट, क्योंकि जैसा कि हम सभी जानते हैं वर्तमान में पूरी दुनिया कोरोना महामारी से प्रभावित है, उसी के चक्कर में हर एक देश की जीडीपी बुरी तरह से गिरी हुई है। लेकिन फिच रेटिंग एजेंसी के अनुसार जो भारत है वह वित्तीय वर्ष 2021-22 में शार्प ग्रोथ करेगा एवं उसकी जो जीडीपी है वह 9.5 परसेंट पर पहुंच जाएगी एवं भारत उसकी अभी तक की सर्वाधिक क्रेडिट रेटिंग यानी कि बी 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 तक पहुंच जाएगा। अगर आप हमारी डेली Current Affairs की वीडियो रोज़ देखते हैं तो मैंने कुछ दिनों पहले समझाया था कि क्रेडिट रेटिंग होती क्या है। यह जो विश्व की टॉप रेटिंग एजेंसीज़ हैं वह हर एक देश को क्रेडिट रेटिंग देती हैं। उसके हिसाब से जो इन्वेस्टर्स हैं, जो बड़े-बड़े उद्योगपति हैं, वे अपना इन्वेस्टमेंट उस देश में इन्वेस्ट करते हैं, अपना पैसा उस देश में इन्वेस्ट करते हैं। तो बात की जाए बी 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 की, तो ये फिच रेटिंग एजेंसी द्वारा दी जाने वाली सेकेंड हाईएस्ट क्रेडिट रेटिंग है। कोरोना के इस संकट में यह एक अच्छी खबर भी है। अब बात की जाए फिच रेटिंग एजेंसी के बारे में, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वह है न्यूयॉर्क में। इसकी स्थापना हुई थी 1914 में। वर्तमान में इसकी जो सीईओ हैं वह हैं पॉल टेलर। चलिए इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में सरकार ने बांस पर लगने वाले सीमा शुल्क को 10% से बढ़ाकर कितना कर दिया? तो यह इन्होंने कर दिया 10% से बढ़ाकर 25%। अब इससे फ़ायदा किसको होगा? अगर सीमा शुल्क ज़्यादा होगा तो विदेशों से जो होने वाले बांस का जो आयात है वह कम होगा, एवं जो घरेलू बांसों का उपयोग बढ़ेगा, घरेलू बांसों का उपयोग बढ़ेगा तो इससे किसानों को भी फ़ायदा होगा एवं जो हमारा एमएसएमई सेक्टर है, मतलब जो अगरबत्ती निर्माता हैं, उनको भी फ़ायदा मिलेगा। अब बात की जाए बांस के बारे में, तो बांस का जो बॉटनिकल नेम होता है वह होता है बेब्यूसा अरंडिनेसी। चलिए इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में भारतीय मूल की यूएस मिलिट्री एकेडमी से ग्रेजुएट होने वाली पहली सिख महिला कौन बनी? तो यह बनी अनमोल नारंग। यह इनका फोटो है, जैसा कि आप देख सकते हैं यह भारतीय मूल की हैं। तो इनके जो नाना जी थे वह भारतीय सेना में थे। अब बात किया इनकी पहली पोस्टिंग कहाँ पर होगी। अमेरिकी वायु सेना में इनकी पहली पोस्टिंग जनवरी 2021 में जापान के ओकिनावा में होगी। बात की जाए अमेरिका और इंडिया के बीच होने वाली कुछ डिफेंस एक्सरसाइजेस के बारे में, तो वह है युद्ध अभ्यास। युद्ध अभ्यास 2019 में सितंबर में हुआ था, वज्र प्रहार एवं उसके बाद टाइगर ट्रम्प। टाइगर ट्रम्प अभी का लेटेस्ट है, यह ऐसे 13 से 21 नवंबर के बीच में काकीनाडा व विशाखापट्टनम में यह डिफेंस एक्सरसाइज हुई थी। यह एक ट्राई सर्विस एक्सरसाइज है, मतलब कि इसमें आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों की सेनाएं पार्टिसिपेट करती हैं। इसके पहले इंडिया केवल रसिया के साथ ही ट्राई सर्विस एक्सरसाइज करता था, जिसका नाम था इंद्र, एवं यह पहली बार है जब इंडिया ने अमेरिका के साथ कोई ट्राई सर्विस एक्सरसाइज की है।
इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस राज्य के बाल मजदूरों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू की गई है? तो यह राज्य है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने international day against child labour के मौके पर बाल श्रमिक विद्या योजना की शुरुआत की एवं इसके तहत जो चयनित लड़के एवं लड़कियां होंगे उनको क्रमशः एक हज़ार रुपये एवं बारह सौ रुपये की मासिक वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। पहले चरण में दो हज़ार बच्चों को इसमें सेलेक्ट किया गया है। अब बात की जाए यूपी की, तो यूपी के जो गवर्नर हैं वह हैं आनंदीबेन। इसके कुछ नेशनल पार्क काफ़ी फेमस है जिनको आप याद रखिएगा। Dudhwa national park, Chambal wildlife sanctuary एवं पीलीभीत वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में फीफा की ताज़ा रैंकिंग में भारत किस स्थान पर बरकरार रहा? तो भारत की जो रैंकिंग रही वह एक सौ आठवें पायदान पर बरकरार रही। इसमें पहले पायदान पर आया बेल्जियम, सेकंड पर फ्रांस, थर्ड पर आया ब्राज़ील। 2018 में फीफा वर्ल्ड कप हुआ था रसिया में और फाइनल में फ्रांस ने क्रोएशिया को हराया था। अब दो जो 2022 का फीफा वर्ल्ड कप होना है वह कतर में होना है। बात की जाए फीफा की, international federation of association football, इसका जो हेडक्वार्टर है वह है जूरिक स्विट्ज़रलैंड में। इसके जो प्रेसिडेंट हैं वह हैं जियानी इन्फेंटिनो। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक ने वर्ल्ड फूड अवार्ड 2020 जीता? तो यह हैं रतन लाल। यह भारतीय अमेरिकी मृदा वैज्ञानिक हैं। इन्हें यह पुरस्कार इनके प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण और जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करने के लिए दिया गया है। इन्हें पुरस्कार के अंतर्गत दो लाख पचास हज़ार अमेरिकी डॉलर प्रदान किए जाएंगे। ये वर्तमान में मिट्टी विज्ञान के वरिष्ठ विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं। ये वर्ल्ड फूड अवार्ड एक इंटरनेशनल पुरस्कार है जो कि व्यक्ति को भोजन की गुणवत्ता, मात्रा या उपलब्धता में सुधार के लिए प्रदान किया जाता है। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य ने दिव्यांग आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कोरोना योद्धा का दर्जा दिया है? तो यह राज्य है मध्य प्रदेश। ये कार्यकर्ता कोरोना के समय में घर घर जाकर लोगों को पौष्टिक आहार वितरित कर रही हैं। साथ ही साथ लोगों को कोरोना संक्रमण के समय सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की सलाह दे रही हैं एवं लोगों में जागरूकता फैला रही हैं। अब बात की जाए मध्य प्रदेश के बारे में, तो मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं लालजी टंडन। मध्य प्रदेश का जो नेशनल पार्क हैं कुछ famous, Kanha Kisli, Bandhavgarh national park. इनमें से जो बांधवगढ़ नेशनल पार्क है ये बंगाल टाइगर्स की एक बड़ी आबादी के लिए जाना जाता है एवं भारत में सबसे ज़्यादा टाइगर मध्य प्रदेश में ही हैं एवं भारत में सबसे ज़्यादा वन भी मध्य प्रदेश में ही है। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में पूरी तरह से डिजिटल होने वाला निर्माण क्षेत्र का पहला संगठन कौन बना? तो यह बना national highway authority of India.
एनएचएआई ने cloud based and artificial intelligent powered big data platform data lake launch किया है। इसकी मदद से बिना किसी फिजिकल कांटेक्ट के जो कर्मचारी हैं वह फाइलों को देख सकेंगे। इससे फ़ायदा ये होगा कि कोरोना वायरस का जो संक्रमण है वह नहीं फैलेगा। अब बात की जाए एनएचएआई के बारे में तो इसकी स्थापना हुई थी 1988 में। केंद्रीय सड़क परिवहन व राज्यमार्ग मंत्री हैं हमारे नितिन गडकरी जी एवं जो एनएचएआई के अध्यक्ष हैं वह हैं सुखवीर सिंह संधू। एक साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में जनजातीय छात्रों के छात्रावास के लिए आईएसओ प्रमाण पत्र प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो यह राज्य बना है उड़ीसा। इसको उड़ीसा के एससी एसटी कल्याण विभाग द्वारा मिशन सुविधा के अंतर्गत दिया जाता है। मिशन सुविधा को उड़ीसा के एससी एसटी कल्याण विभाग ने 2019 में शुरू किया था। इसके अंतर्गत एससी व एसटी के जो छात्र हैं उन्हें विभिन्न सुविधाएं प्रदान की जाती हैं। बात की जाए उड़ीसा के बारे में तो उड़ीसा की जो कैपिटल है वह है भुवनेश्वर, जो सीएम है वह है नवीन पटनायक, गवर्नर हैं गणेशी लाल एवं यह उड़ीसा की स्थिति है इंडिया के मैप पर, जैसा कि आप देख सकते हैं। चलिए इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसने सहकार मित्र योजना का शुभारंभ किया है? तो यह शुभारंभ किया है नरेंद्र सिंह तोमर जी ने। यह हमारे केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री हैं। ये सहकारिता मिशन योजना यह हमारी राष्ट्रीय सहकारिता विकास निगम की एक विशेष पहल है। इस योजना के तहत युवा प्रोफेशनल्स को इंटर्न्स के रूप में national cooperative development corporation NCDC व फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन में कामकाज का व्यवहारिक अनुभव प्रदान करने का अनुभव मिलेगा। अब बात की जाए हमारे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के राज्य मंत्री जी की, तो वह हैं पुरुषोत्तम रूपाला एवं राष्ट्रीय सहकारी विकास सहयोग के जो एमडी हैं वह हैं सुदीप कुमार नायक। इसी के साथ हमारी ये वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कल फिर मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।